नवजोत ने तो कुछ देर में मक्के की रोटी को हाथों से बनाना सीख लिया, लेकिन किसान की रोटी पर छिड़े आंदोलन में बातचीत के हाथ कब इतने सलीके से सरकार और किसान के जुड़ पाएंगे। सरकार कहती है कि कानून तो किसानों के हित में ही नीतियों के तवे पर चढ़ा है, बस सियासत ही उसे जलाने की कोशिश कर रही है।
आज जिन राजनीतिक दलों के लोग अपने आप को इस राजनीतिक प्रवाह में जब देश की जनता ने उन्होंने नकार दिया है तो कुछ न कुछ ऐसे इवेंट कर रहे हैं, इवेंट मैनेजमेंट हो रहा है ताकि कोई सेल्फी ले ले, कोई फोटो छप जाए, कहीं टीवी पर दिखाई दे और उनकी राजनीति चलती जाए। अब देश ने उन लोगों को भी देख लिया है, ये देश के सामने एक्सपोज हो गए हैं। स्वार्थ की राजनीति का एक मुद्दा, भद्दा उदाहरण हम बहुत बारीकी से देख रहे हैं।
लेकिन किसान कहते हैं नहीं जी, आंदोलन स्वार्थ नहीं सेवा से चल रहा है। तभी तो नवजोत एक ऐसी जगह पहुंचती हैं जहां किसानों के लिए हर तरह के कपड़ों की सेवा का लंगर भी दिखता है।
अलग अलग जगह पर कैंप्स लगे हुए हैं। जैसे मैं इस कैंप में आपको लेकर आई हूँ, खालसा एड का ये कैंप है और देखिए यहाँ पर सॉक्स आपको मिल जाएंगी, ब्लैंकेट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। सुबह का एक वक्त रखा जाता है जहाँ पर जिस जिसको जिस जिस चीज की जरूरत है वो आइए। ये देखिए ये ब्लैंकेट्स हैं, क्योंकि सर्दी बहुत ज्यादा बढ़ गई है दिल्ली एन सी आर में, कोहरा बहुत ज्यादा है, पारा माइनस तक जा रहा है। हमारा आप सभी जानते हैं कि आ, कितना मुश्किल हो रहा है। टॉवल्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए आप घर से कितनी चीजें लेकर आए हैं, हर दिन वॉश करना भी इजी नहीं होता है। इस बीच ये अलग अलग नंबर्स की आपको इनरवियर्स, वोमर्स सब कुछ मिल जाएंगे। बॉक्स उधर भरे हुए हैं और कितने बड़े बड़े कर्टन्स यहाँ पर हैं। ये पूरा एरिया जो है socks, blankets, mufflers, innerwears, towel, नाम लीजिए, क्योंकि कम स्पेस है, कम वॉशिंग मशीन्स है, कपड़े धोने की ज्यादा जगह नहीं है, तो इसीलिए कोशिश ये की गई है कि सब लोगों को ये प्रोवाइड किया जाए और फिर ले जाए जाए। ये देखिए, ये इतने बड़े बड़े कार्टन्स हैं, इनके अंदर सॉक्स हैं और साथ ही साथ खाने पीने का सामान तो है।
किसान थक नहीं रहे, आंदोलन रुक नहीं रहा। साठ से सत्तर साल के बुजुर्गों की सेवा फुट मसाज और वाहेगुरु के जप के साथ होती दिखती है।
बाबा अजीत सिंह जी।
आरोपों के बीच पूजा पाठ लगातार यहाँ चल रहा है। नितनेम जप सतनाम वाहिगुरु लगातार लोग अपनी तरफ से जपते भी जा रहे हैं और साथ ही साथ फुट मसाज। अब इनमें कोई भी आपको यंग चेहरा नहीं नजर आएगा, क्योंकि कोशिश यही है कि जितने बुजुर्ग हैं कम से कम उनको ये फायदा हो।
चिड़िया नाल में बाज लड़ावा, सवा लाख नल एक लड़ावा, ता गोविंद सिंह नाम धरावा, यही पहचान सिख समुदाय की रही है। वही ताकत तीस दिन बीत जाने के बाद आंदोलन में दिखती है।
ਪਾਣੀ ਦੇ ਚੱਕੋ, ਇਹਨੂੰ ਭੇਜੋ ਨਾ ਵੀਰ ਜੀ।
तीस दिन यानी सात सौ बीस घंटे तैतालीस हजार दो सौ मिनट से जारी आंदोलन में हल का रास्ता खोजती नवजोत रंधावा के मन से अब भी यह सवाल नहीं हट पा रहा था कि आखिर आंदोलन के पीछे राजनीति है या हकीकत है।
तीनों कृषि कानूनों को लेकर अभी तक सरकार और किसान के बीच बातचीत बनती नजर नहीं आ रही है। सिंघू बॉर्डर पर मैं मौजूद हूं और इस वक्त मेरे साथ कुछ किसान हैं। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से बातचीत की है जनता से, अवध के किसानों को संबोधित करते हुए उन्होंने इस इन कानूनों की खूबियां गिनवाई है, कहा है कि किस तरीके से लोगों के लिए फायदेमंद है। लेकिन बड़ा सवाल यहाँ पर ये है, प्रधानमंत्री ने आज एक बार फिर से कहा कि ये जो किसान यहाँ पर बैठे हैं पंजाब हरियाणा के, आ, इनके पीछे कुछ सियासी दल हैं जो कि अपनी सियासत चमका रहे हैं आपके जरिए।
ऐसे कभी हो सकता है कि कोई सियासी दल हमारे पीछे आ जाए, आपको बरगला के खड़ा कर दे कि ये आंदोलन आपने करना है, हम आपके पीछे हैं, इस सरकार को घेरना है। हम अनपढ़ थोड़ी हैं, कोई बीटेक है, कोई पीएचडी है, हम बिल्कुल अनपढ़ नहीं हैं। हमारी प्रॉब्लम है तो अभी हम जहाँ पे आके बैठे हैं, एक महीना हो गया, उससे पहले दो महीने वहाँ पे बैठे रहे, पंजाब में बैठे हैं। हम किसी सियासी दल के कारण नहीं आए, जहाँ किसी की सपोर्ट के कारण नहीं आए। हमारा दुख अपना है, हमारी जमीनें अपनी जाएगी, उसको बचाने के लिए जहाँ पे हम बैठे हैं।
जमीन बचाने की लड़ाई को लेकर छिड़े आंदोलन में अभी बहुत कुछ बाकी है। बाकी है आंदोलन की मदर इंडिया की कहानी। नवजोत रंधावा, दिल्ली, आज तक।